दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगी अब मेरला कट फ्रॉग को कैसे स्टेच करें सब्सक्राइब किजी स्टेचिंग के लाव चैनल बेल आइकॉन दमाई लेटरस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पिछले वीडियो मैंने अंब्रेलला कट फ्रॉग की कटिंग के बारें बताया था और यह कौक मैंने साड़ी में से बनाई तो आपको कटिंह dip देख लें और इस वीडियो में सलाइक के तो पार्ट है कि यह उल्टा नेट रख लेंगे और देखिए यह यह इसका अस्तव है और अस्तर को हम से यहाँ पे इस तरह से शेट करने के बाद दर निदौ से स्टीजा करने के बदाध के आप सीधा करेंगे यह श्चिज आ अप पीस हम तयार कर लेंगे और जो हमारी नेक पट्टी है उसके बार इमदाती तो दीए यह नेक पट्टी है तो नीचे मैंने पट्टी रख लिए उपर से कैनवास और आदा इंची यह कपड़ा ज्यादा लिया था इसको इस तरह से फोल्ड करती वह पूरा श्टिच के लेंग यहां पर इस्टिश डालेंगे यह बट्टी से सीधी हो जाएंगी सारी बट्टियां हम तयार कर लेंगे और यह आपको इस कट के बारे में बताती हूं तो दीखिए यह इसका अस्तर है यह एक पार्ट हम इस तरह से खोल देते हैं और दीखिए जो दूसरा पार्ट है इसको फिनिशिंग दे देंगे आप चाहिए तो इसकी पीको भी कर सकते हैं तो हाफ इंच हम इस तरह से फोल कर देंगे पूरा राउंड में जब यह तयार हो जाएगा तो फिर जो नेट का इसका कट है उसको तयार करेंगे तो दीखिए जो हमारी इसका कमर है और आपको नीचे क पीको करते हैं और इसके लिए मैंने यह फिसिंग लाइन लिया है और इससे मैं यहां पर पीको करूंगी तो देखिए यहां पर हम इसको इस तरह से एक वार फोल कर लें फिर इस तरह से फोल कर लें और अभी हम पीको के लिए देखिए मैंने यहां पर फुटर चेंज कर ल तो देखिए पूरा हमने राउंड में पीको कर दिया है और देखिए यहां पर भी हम साइड फिटिंग करेंगे उसके लिए देखिए जितना हमने हाफ इंची मार्जर लिया है क्योंकि तो राउंड में तो हमारा कमर्जु था में इसके मारा टी हम फिर को तो तो ये यहांँ पर काह मैं पर आवच सथा नादेखिए इसको सब्योंड में पर हाँ और एकना है बार्जाद सेढ़ बार से से कि इसमें मैंने पूरा stitching डाल दिया इसी घरे जो हमारा इस्तर याइज का पी स्टा नुजय कर लिया कि इसको सिधा कर लिया कि ऐस्तर भी हमारा सीधा है तो सीधे अस्तर को रहने इसके अंदर से निकाल देगे तो दीखिए यह कमर का इस्टिचिंग है जो अस्तर वाला पीस है और दीखिए यह हमारा नेट का है यहां से अभी हम स्टार्ट करते हैं दोरों पीसों को एक साथ अस्तर में हमने थोड़ा कपड़ा ज्यादा लिया तो इसमें क्या करेंगे छोटी-छोटी दूर-दूर पे एक अध प्लेट डाल देंगे जिससे क्या है कि नेट की बराबर कमर हमारा साइज हो जाएगा तो दीखिए मैंने पूरा राउंड में स्टिच कर लिए जैसे बताया था छोटी-छोटी दूर-दूर में प्लेट डाल दी इसे ही क्या है कि अस्तर हमारा थीक रहेगा क्योंक इस तरह से इस्टेचिंग डाल दे हैं इसे को क्या है हम प्रिंसिस कट में कर देंगे क्योंकि यह नेट और यह कॉटन है तो दोनों कपड़ा एक साथ सेट नहीं हो पा रहे है पहले आप इसको एसको प्लेट डालते समय आप अच्छे से प्लेट डाल सके तो जो हमने मार्क इसे हलकी सी सिलाई रहेगी और ऊपर जाके थोड़ी सी सिलाई जाता हो जाएगी इससे क्या है हमारा साइज कप साइज भी अच्छे से बन जाएगा और इसकी फिटिंग जो है परफेक्ट आएगी तो अभी हम इसमें प्लेट डालना शुरू करते हैं तो पहले नीचे को प्लेट डालते हैं तो सब से पहले, नीच Beim लेट डाल डर तो देखि नीचे फाले प्लेयट मैं स्टेच करते हैं अभि मुद्डे खाले मुद्डेप बहली अले कि स्टेच करते हैं तो देखी मैंने यहां पर इसी तरह से दूसरी साइड में प्लेट डाल देए तो आप देखेंगे सीवी तरफ देखें अच्छे से महरा यह से तयार हो गई है अभी हम नेक तयार करते हैं तो उसके लिए जैसे मैंने पताया था वैसे मैंने इसको इस्टेच कर लिया और यहा तो दीखी मैंने सकूंट इसको इस्टेच कर दिया और भी आप पलट के इसको उंदर की तरह पलट देंगे किनारी पेस लाइड राकी सिंशिंग देरें ते अब कि देखिए नेक की फिनिशिंग हो चुकिए इसी तरह मैंने बैक साइड का पीस पीश पी तैयार कर लिया है और अभी हम इसको सोल्डर से स्टिच करते हैं तो जो बैक साइड का पाट है मैंने इसको इस तरह से फोल करके भी नेक पे फिनिशिंग देए खाली पत्ती लगाई बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी तो देखिए इस पत्ती को अंदर की तरव इस तरह से फोल्ड कर देंगे और यहां पर स्टार्ट करते हैं स्टिचिंग डालना तो देखिए मैंने यहां पर सोल्डर पर डवल स्टिच चल दिए एक किनारी पर डाल दी तौनों त करते हैं तो देखिए नेक भी हमारा तयार हो चुका है अभी जैसे यह से यहां पर फिनिशिंग देंगे उसके लिए जो पट्टी कटकी थी मैंने जोइंट कर लिए इस तरह से डवल फोल्ड कर देंगे और एक साइड से हम स्टार्ट करेंगे यहां से लेके यहां तक को कर देखिए को टे कर य है तो दीकी यहां पर इस्टिच टाल दीचा और यहां में किनारेश इट Над Eliot को बैसे उस तो देखिए दौनों साइड की आमोल की मैंने फिनिशिंग दे लिए अभी हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं उसके लिए हम ब्लाउज को उल्टा रख लेते हैं कि देखिए हमने यहां पर दो इंच एश्टा लिया था देखिए एक साइड मार्किंग और यह है दूसरी साइड में मार्किंग कर लेते हैं कि देखिए जाए रख लेते हैं कि तो अप्ञा सम्मसरूर फैagę कम्प्लीट कर लिए और भी हम इसको इसका के साथ मैं सिधा करते हैं तो दिधी कि इसका को इसा इस सीधा रख लेंगे और perhaps इसके अंदर तो देखिए यहां पर मैंने डवल इस्टिच डाल दी अंदर से तो आप देख रहे हैं यहां पर हमारी इस तरह से नीचे पूरा प्लेन आएगा उपर की तरफ देखिए हमने जो डिजाइन वाला कपड़ता वो यूज किया तो यह पूरा उपर का पार्ट हमारा डिजाइनर बन गया और देखिए जो प्रिंसेस कट में इसको कनवर्ट कर दिया इसके वह इसे सेब भी बहुत अच्छी बैठेगी आपको तो आप देख रहे हैं नहीं कि हमारा कितना सुंदर है यह सलेब लेसे और नीचे की तरफ आप देखेंगे तो इसमें पूरा गहर आएगा तो करुछ fixes तो देखिँ नहीं उला आपको तो आपको सुंदर हुछ लागजे रहेज मार्गत रहे हैं झाल सुंदर हैं अभी झाल सक्व बहुतिकर देखिए समय कियो तो इसमया इसकतल अएगा का नहीं कि जाएगजेदीदस के सबस्स बदेखें